हाई फ्रेंद्स मैं आम सूरिया है और आप देख रहें Bollywood Crazies आज मैं बात करूंगा MS Dhoni के box office collection के बारे में जी हाँ first two days का collection अब सामने आ चुका है और कही ना कहीं जो collection के माइने में जो film है सभी filmों को पीछे करें बहुत आगे निकल चुकी है यह फिल्म पहली बात तो साल की पाच्वी फिल्म बन गई है जिसे सो कोड का बिजनस पार किया वही आकडों की बात करें तो पहले वीकेंड में इस फिल्म ने 66 कोड कमाए और करीबन करीबन वीक खतम होते होते फिल्म ने कुछ 75 से 80 कोड कमा लिये थे उसके बात सेकेंड वीक में भी इस फिल्म का बहुत बला रहा जहां पर तीन फिल्म में इसके साथ रिलीज हुई थी मतलब इसके बात दूसरे हफते में रिलीज हुई थी तू तक तू तू तिया MSG3, Mirzia इन तीनों फिल्म में वो पचाड़ते हुए फ्याइडे सेटेडे और संडे का कलेक्शन था वह करीबन 4 कोड पांच को इस तरह का टोटल था उसके बाद मंडे को इस फिल्म ने करीबन 3.59 क करोड करीबन करीबन कमाये थे और अब जो बारवे दिन का कलेक्शन आया है बाद भे दिन में इस फिल्म ने 4.21 करोड कमा लिया है यानि कि 4 करोड के उपर का बिजनस किया है और जो टोटल कलेक्शन होता है अभी तक का MS Dhoni का वो होता है 116.91 करोड यानि कि फिल्म करीबन करीबन 117 करोड फिल्म ने कमा लिया है महस 12 दिनों में एक अच्छा टोटल है आज के टाइम में जहां पर फिल्में जादा नहीं चल पा रही है फिल्में रिलीस तो हो रही है लेकिन एक दो हफता भी मुश्किल से टिक पा रही है सिनिमा गुरू में ऐसे महौल में एक बहुत अच्छी फिल्म सामने निकल आई है यह फिल्म टैक्स्प्री कर दी गई जालखन यूपी में इस वजह से बी फिल्म को देखने काफी लोग गय और लोगों ने जो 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 लोगों ने फिल्म देखी है सभी को यह फिल्म पसंद आई है फिल्म का जो डियूशन जरूर 3 घंटे के उपर था लेकिन फिल्म में जिससार से एक्टिंग की जिससार से स्चोरी दोनी की वो इतनी लगी शायर किसी को फिल्म बोल नहीं लगी होगी थोड़ा पुदा अगर लगी होगी तो फिल भी फिल्म से लोगोंने काफी कुछ सीखा होगा और फिल्म चाहिं को सचीन तंडुलकर से पूझा गया एमर्जॉनी के बारे में सॉषान सिंगा पूझा गया तो सचीन ने बुले कि मुझे लगा वो क्रिकेटर है तो इससे बड़ा कम्प्लिमेंट और क्या मिलेगा शुषान सिंह राजपूद को सचीन के उनको क्रिकेटर समझ लिय यह तो फिल्म का कलेक्शन अच्छा चलता है और जिस तरह से आने वाले दिनों में कलेक्शन रहेगा वो मैं आपको जोर बताऊंगा तब तक के लिए बाई